हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई यूटूब चैनल आज मैं शेयर करने वाली को आपके साथ दिवाली स्पिशल शिक्स डिफ्रेंट स्टाइल स्वीट्स यानि मिठाई की रेसिपी होमेट शुद्ध और स्वाधिस्ट तो घर पे बनाएए इस दिवाली अपनी सारी मिठाईय एकदम सिंपल और इजी तरीके से देखने में कितनी अच्छी लग रही है जैसे बजार से लाए है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं उसके लिए मैंने लिए हैं एक कटोर है मखाने इंडो कड़ाए में अच्छे से बूल लेना है पल्टे की साहिता से हिलाते हुए बूल लेना है इस तरह से तो यह मखाने अच्छे से बढ़िया कुरकुरे हो जाने चाहिए इस तरह इनको धीमी आच भूनना है अधी हिलाते हुए आधे तो यह अपने मकाने भून करेडी हो चुक है और इन्व को निकाल देंगी और फ्लेटँ में अध्या ठंड़ा होने के लिए रख देंगे तो यह मकान देखें ठंडा हो चुकुए हैं इनको मैं भोड रही हूं तो आसानी से फूट रहें एक मिक्सेजार में और उस्टा बारिक पीछ लेना है इस तरह से बढ़िया बारिक पीछ के तैयार कर लेना है अभी इसी में में डाल दूँगी दस से बारा काजू और इनको भी इसी में अच्छा से पीस लेना है तो काजू और मक्खाने का बढ़ ऐसा बारिक चूरा तैयार हो चुका है अब इदर लिया है अपने कड़ाई इसमें डाल देंगे हमें एक गिलाज दूद्ध गेस को मैंने भी वोनी किया है गेस को अपन सारे सामागरी मिक्स करके फिर वोन करेंगे अब इसमें डाल देंगे वो काजू और मक्खाने का जो पना है बारिक किया था उस वाले मिक्सेर को डाल देंगे यह देखिए अब इसमें डाल देंगे तीन से चार टेबल स्पून मिल्क पाउडर अधा का टोरी खोप्रे का बुरा अधा का टोरी शकर शकर को मैंसा बारिक पीस के पी डाले हैं है यूणको मिक्स कर लेना है इस तरह से हिलाते हो गे अभी बं दिए इस तो सही से हिलाते वह इसको मीक्स कर लेना है बहुती सिंपल साधा मिठाई है ये बहुती आसानी से बन जाती है और इसमें बिगड़ने का कोई जट नहीं है जट पड बनाई ए और खाई ए अपने मेमानों को भी खिलाई तो इस तरह साच्छे से मैंने मिक्स कर लिया इसको देखिए इसमें एक भी वह बल सी में दिख रहा है अपना बेटर अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम कर देंगे गेस को ओन और धीमी आज में अच्छे से इ तो यह दिर दिर अपना बेटर देखिए गाड़ा हो इसता जा रहा है इसमें डाल देंगें एक टेवल इस्पून घी और इसको भी अच्छे से मिक्स करके दीमी आज पर हिलाते हुए पकाना है दीमी भी नहीं मीडियम बिल्कुल दीमा भी नहीं मीडियम आज पर इसको इस तरह से पकाना है हिलाते हुए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को लाइक कर देना देख सकते हो आप दीरे दीरे बेटर अपना गाड़ा होता जा रहा है अब इसका गेज की फ्लैम बिल्कुल धीमी कर देनी है ताइक यह चिपकेगा नहीं और इसे हिलाते हुए और पकाना है अब इस तरह से बेटर इस ऐसा गाड़ा हो चुका है अब हम गेज बंद कर देंगे तो हमने यह गेज बंद कर दिया है अब इसको पल्टे की साहिता से इस तरह से जो भी कड़ाई पर चिपका हुए उसको निकाल लेए अगर आपके पास नोनिश्टिक कड़ाई है तो इसमें बहुत अच्छे तरह से अच्छा बन जाता है यह तो क्या है अलुमिनियम की कड़ाई स्लीज इसमें थोड़ा चीपक रहा है है विग तो इस तरह से मैंने इसको इटा कर लिया है अब इक तरह इसको ठणना होने के लिए रख दिएगे तो रहे अपना मेठाई एच्छे ड़से ठंडी हो चुकी है क्छा अब इसको डिख थाली में निकाल लेंगे इस तरह से तो इस तरह मैंने इसको थाले में निकाल लिया है बहुत ही सिंपल साधा मिठा ही है बानाने में ज्यादा टाइम भी नहीं लगता और इसमें अपने लिया है थोड़ा सा हाथ पे घी और इसको हाथों से इस तरह मसल के इस तरह समसल लेना है वर्चल से रोल की तरह बनाना है तो इसके मैं दो टुकड़े कर लोगी जिसमें ने दो टुकड़े कर लिए इस तरह से अब इसके दोनों के रोल बना लेंगी इस तरह हाथों से घुमाते वर रोल बना लेना है तो यह अपना रोल बन के रेडियो चुका है अब इसको मैं थोड़ा चांदी बर्क से गार्णिश कर दूगी अब इसको अच्छे से इस तरह है चांदी बर्क से गार्णिश कर दिया है अब उस वारे लेटर का भी उस वाली मिठाई का भी कर रोल का भी हम रोल बना लेंगे इस तरह से इसकाइब रोल बन के रेडियो चुका है अब इसको तो हम पिस्ता का त्रण से गार्णिश करेंगे तो इसके लिए मैंने इस तरह पिस्ता का त्रण को थाले में फेला दिया है और उसके उपर रोल को इस तरह घुमाना है तो इती कि इस वाले रोल को मैंने इस तरह से पिस्ता का त्रण से गार्णिश कर दिया है तो इस तरह अपने ये दोनों रोल बन के रेडियो हो चुके है अब इसको हम रख देंगे दस मिट के लिए फ्रीज में सेट होने को अब दस मिट हो चुके हैं यह मैंने फिर इससे निकाल लिये हैं अब इसको इस तरह चागों से कट कर लेंगे देख सकते हो आप बिल्कुल बाजार जैसी लग रही है देखने में टेस्ट भी उतना ही अच्छा आया है इसा नहीं है कि टेस्ट नहीं आया उसमें तो आप भी अपने गर में बना के देखिए ट्राइ कीजिए और कमेंट करके बताईए कि कैसी लगी वीडियो मिठाई अगर आपने बनाई तो कैसा टेस्ट आया कैसा नहीं आया देखिए मैंने दोनों रोल को इस तरह से काट लिया मैं आपको एक पिस तोड़के दिखाती हूँ देखिए किती सोप मिठाई है यह मिठाई बाजार की म कुद मिला उटी आ रहे हैं तो आप देख सकते हो कि मैंने डिब्बो में इनको सजा दिया है पहुती सस्ती और सुन्दर मिठाई यह बिल्कुल मार्केट जैसी तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं इसके लिए मैंने आए एक कटोरी मक खाने को सबसे पहले तो इनको इक कडाई में रोस्ट कर लेना है इस तरह चलाते होई इनको अच्छी से रोस्ट कर लेना है यह देखिए इस तरह से फूर्ड जाने चेहे हाथ से इस परकार इनको रोस्ट कर लेना है है थोड़ा तरह से रोस्ट नहीं हुआ है तो थोड़ी रोल में इसको चला लेदी है तो यह ही हमारे मक खाने चेहसे रोस्ट हो चुके है गेज की फ्लम को बंग कर देना और इसन को एक प्लेट में निशालके ठंडा कर लेंगे तो यह हमारे मकाने उस तरह अच्छा बारिक पाउडर बना लेना है इस तरह से देख सकते हैं वह पिल्कुली बारिक बनके तयार हो चुका है और वापस उसी कड़ाई में एक गिलास दूद एड़ करेंगे अच्छा मलाई वाला दूद है तेख समक्षाने के पाउड को अच्छान लेना है मक्षान राइब अच्छे से उस्काणल लेना है इसको अच्छे को अच्छान लेना है पर यед कि इसमें हम घालने वी ढूले आप चाओ तो यह ही ही स्टेच पर मेलिक पाउडर गय करके कि मिकस कर सकते हो मैंने विरसे बार में डाला 當 या तो इस तरहें अपशा नुद्काने के अपैसे मिकस हो छुका है पर इसको चलने में च्छी चान लेना है बार इससे मिक्स कर लेना में आप इससे में अछान आप था है कल देख सकते हुँ है शुक्तल, उपैषिये सेम्सराओ réalité कर देना है और अच्छे से इस तरह चलाना है चलाना बिल्कुल बंदी करना है तो इसी तरह से इसको चलाना है तब तक गाड़ा नहीं हो जाता अच्छे से कि यह देखे इस तरह जैसे दूद की मिठाई बनाते है विससे तरह से बनाई एक लिए आप बिना चाष्णिगे बनाई है इसको तो इस तिदेखे अलका सा गाड़ा होने लग गया है यह देख सकते हुआ जब तक अच्छे से गाड़ा नहीं हो जाता है तब तक इसको इसे चलाई देखिए इसमें बुल्बुले उपाल आने लग गया है बुल्बुले उठने लग गया है अब इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगेगा और गाड़ा होने में तो यहां हम इसको इसी चलाते हुए और इस स्टेच पर हम इसमें डाल देंगे लग तीन चार चमच चार चमच शकर लिए मैंने अगर आपको ज्यादा मीठा पसंदे तो आप यहां एक कटोरी शकर एट कर सकते हो थोड़ा हम मीठा कम खाते हैं तो मैंने यहां चार चमच शकर और दो चमच नारिल का बूरा दा लिया है इसको भी समच से मिक्स कर लेना है और इसी तरह से चलाना है अब देख सकते हो यह इस तरह और गाड़ा हो गया है थोड़ी देर और इसी चलाएं तो यह इस तरह का गाड़ा हो गया है यह हमारी मिठाई का डो अच्छे से तयार हो चुका है विसमें लगबग 70 परशेंट एक तरब कर लेना है और 30 परशेंट इसी में रख लेंगे है तो 70 परशेंट पार्ट में नहीं है एक प्लेट में रख लिया है ठंडा होने के लिए इसमें थोड़ा सा दूद में ग्रीन कलर का फूट कलर डालके अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इस फूट कलर को इस डो में डालते हुए इसमें मिक्स करेंगे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे आउशकता अनुसार तो मैंने फिला लिया थोड़ा सा डाला है और इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे थोड़ा सा इसमें color नहीं आया है हलका आया है तो इसमें थोड़ा सा और एड़ करके तो यह इस तरह दीखिए हलका color लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा color और डाल देगी मैं और इसको भी स्मेच इसे mix कर लेना है अब इसका अच्छा color आ गया है तो इस तरह अच्छा से mix करेंगे तो यह देख सकते हुआ अच्छा हमारा color इसमें mix हो चुका है गेस की फ्लेम को मैंने बंदनी किया था चालू गेस फ्लेम में इसे चलाना है अच्छा से color mix हो चुका है यह मैंने गेस की फ्लेम को बंद कर दिया है और इसको भी थोड़ा ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे यह एक polything लेनी है अगर आपके पास बटर पेपर हो तो आप बटर पेपर भी ले सकते हो और इस पे जो यह green color की हमारे मिठाई है इसको इस तरह से गोल गोल राउंड में रोल बना लेना है इसका इसको इस तरह से रोल की तरह बना लेना है यह और इसको एक तरफ रख देना है अब यह जो देखे एक तरह का रोल बनाना है अब इसको एक तरफ कर देंगे और वो जो सफेद कलर का हमारा डो है उसको ले लेना है इसको भी हाथ से अच्छे से मेज कर लेना है पहले तो यह देख सकते वहां अच्छे से इस्तर और बिल्गुल बेज सेंडर में इस्तर एक खटा कर लेना है इसको इस तरह हातों की सायता से इसको फेला लेना है जिस तरह में फेला रहे हूं इस तरह से फेला लेना है और रोटी के आकार में इसको गुल गुल बना लेंगे जिसमें अपना ये ग्रीन वाला रोल अच्छे से आ जाए इतना इस पेस इसमें जरूर रखना है तो देखिए अब है मेरा गुल रोल इसमें अच्छे से आ रहा है और इस वाइट कलर के डूग के अंदर इसको इस तरह से रोल कर देना है कि देख सकते हुआ है यह तोड़ा हो इसको रोल करते हुए फेला देंगे इस तरह से हलकी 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 हात उसे गुमाना है ज्यादा दबाव नहीं देना है जेख सकते हुआ आपको मीरी एसेप कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताए अगर आपको मेरी एडियुद्षीप जरासी भी पसंद आये हो तह्छा वीडियो को लाइक कर देना आगे भी मेरी रेसिपी को देखने के लिए चैनल को सस्काइब जरूर करें और इसी पोलिथीन में इसको रोल करके इस तरह 10-15 मिट के लिए अब इसको थोड़ा में देख एक प्लेट में लेके चानली का वर्क लगा दूँए अगर आपके साथ पास पिस्ता हो तो इसको आप पिस्ता से भी गार्निश कर सकते हो तो इस तरह से चानली का वर्क लगा देना है आगे भी अगर मेरी रेसी पी देखना चाहते हो तो चैनल का सस्क्राइब जरूर कर ले मेरी रेसी पी की वीडियो सबसे पहले आपको मिले इसलिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना तो इस तरह से चानली का वर्क इस पे लगा देना है कि अधर से मैं लगा रहे हूं और इस दिवाली यह वाली मिठाई जरूर ट्राइ करके बताएं कैसी लगी कमेंड भी करना तो इसको चांडी का वर्क लगा दिया इस तरह अब इसको हम चाकु से कट करेंगे तो देखिए मैं इसको आपको कट करके दिखाती हूं इस तरह से कट करना है लगबग आधर आधर इंच के गेर में मैं इसको कट कर रहे हूं आप अपनी चोईस से कोडिंग इसको कट कर सकते हो तो यह हमारी जटट से पिल्कुल मार्केट जैसी घर पर बनी हुई शुद्देव स्वादिष्ट मिठाई बनके तयार हो चुकी है मार्केट की मिठाई में आजकल बहुत ही केमिकल बगेरा आते हैं तो इस दिवाली यह वाली मिठाई जरूर ट्राई कीजिए पैसे भी मक्खाने बहुत हेल्दी होते हैं तो यह हमारी मक्खाने की मिठाई बनके तयार हो चुकी है देखेए मैं इसको प्लेट में सर्व करके दिखाती हूं तो देख सकते हो आप कितनी सुंदेर लग रही है देखने में और बननी भी है उतनी स्वाधिष्ट है थेंक्स वाचिंग फॉर माई वीडियो फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ इसके लिए मैं निग रहे हैं एक काटोरी मुर्मुरे लगबग 50 क्राम किसम तिंग है ऐक विए मुर्मूरे में तो विजह नहीं होता है यह बहुत ही हलकि होता ह शार में डाल क्यों हुआ इंस तरह से बारिक पीरut लूगी हे मिंदमें मिक्स अब अब इसको मैं एक आठ अचलनी में चानल की अच्छे से इस थरह से इनको आठ अचलनी में चानके आधिक लोगी और यह बाकी थोड़ा दरदरा बचा हुआ है इसको भी में दुबारा से मिक्सेजार में डाल के अच्छा बारिक कर लूगी कथ इसको बीज में डाल के दुबारा फिर चाला बारी कर लुगे कर लिया है अब Mind نट अच्छान ने कि थोड़ा बहुत चलता है आग थोड़ा दरदो रिपकर दूमिंग्द अब मैंने लिए यहां पर चांच एपी हैपी बिसकिट ऐसी किड्र बाइक यह बाजार में बहुत आसंसे मितल जाता है पांच रुपय का एक आता है इनको पांचों को मैंने मिक्शार जार में डाल दिया है अब इनको अच्छे से बारिक पीश लिए बारिक पीश के इनको भी आटा चल नहीं में चानल लोगी मैंने पहली बार बनाई मिठाई लेकिन बहुत ही टेस्टी लगी आप भी बनाईए बहुत ही कम खर्च में अच्छी मिठाई बन जाती यह बाज आर्में से भी आजकल मिलावटी मिठाई बहुत महिंगी मिल रही है तो इस तरह से आप भी बनाएकर ट्राइ किजिए घर में अपने परिवार वालों को खिलाईए कुछ टुकड़े बज गए इसको मैं यह मेरे पास ब्लेंड करने का है इससे मैं इसको दबाके फोड के यह कुछ टुकड़े रह गए हैं इनको में वापस जार में डाल दूंगी इस तरह से और इनको आपस mixer में अच्छा बारिक कर लोगी तो यह बारिक हो चुके है अब इसको में पीस्के अब इनको आपस छान लोगी इसमें भी कुछ रह गए है अब भी बर्साद का सीजर ने बर्साद में किया है बिस्किट में थोड़ा नमी है तो वापस थोड़ा चमच की साहिता से फोड़के और निक्स कर लोगी ज्यादा बड़े टुकड़ा रह जाए तो वह नहीं चलेंगे कर थोड़े बारी टुकड इनको मैं इसमें डाल दूगी इसे चमच की साहिता से फोड़ रहे होंगे थोड़ा बूत रहे गया है तो इसको तो डाल दूगी मैं इसमें अब मैं एक बाव लूगी इसमें बिक सीट के बुरा दे को डाल दूगी और इसको भी एक तरफ रख दूगी इसको एक तरफ रखे इसका बाद में बैठे तयार करूंगी कि अब मैंने यह कड़ाई चड़ा दिये इस कड़ाई में डालोंगी मैं एक कप गिलास दूद और यह दूद गरम हो चुका है अपना अब इसमें मैं डाल दूगी वह जो म सब्सक्रावडर बनाया था वह में इसमें डाल दूगी और धीरे धी में आज पर इसे चलाओंगी इस तरह ही देखिए कि अब बेटर गाड़ा हो गया है इसमें वहीं गिलास से में एक गिलास दूद फिर डाल दूगी क्या है मुर्मुरे पी लेते हैं दूद तो अब इसे भी कोई दीकत नहीं है दूद तो तूटके जितना दूद डालो तो तना है मिठाय में टेश्ट आएगा मैंने गिलास दूद दूद डाल दिया है अब इसको सुद्धी में आज मैं से ऐसे ही फेटना है कि यह आज नहीं रखनी है मीडियम आज पर इसमें मैं डाल दूगी एक कट्वरी शकर का बूरा आप चाओ तो शकर भी डाल सकते हो अगर आपके घर में बूरा नहीं है तो पिर पाश चकर का बूरा था तो मैंने शकर का बूरा डाल दिया अब इसको ऐसे चलाते रहना है यह ची पकना नहीं चीए देखिए अपना वेटर वापस अच्छा गाड़ा हो चुका है इसमें डाल दूगी मैं थोड़े मैं आर्ट तस बादाम राट दस काजु को अच्छे से दर दरा करके रख रखाता है मैं इसको भी इसमें मिक्स कर दूगी और डालोंगी एक चमज खी और वापस ऐसी चला के अच्छे से मिक्स कर डूँगी देखो अपना बेटर कड़ाई से चूटने लगा है इसका मंदर ये पके रेडी हो चुका है जिस तरह यह पक्के इसको में एक तरफ रख दूग रख दो शुगा है था थंडडा होने के लिए भूप इच्छ रख हो लगा है पूँप Edwards को में ठंडा ओने के बाद आटे की तरे अच्छे से घूद लुए ये मेना टेगी तरह इमक्स क्यूद लिए अच्छा बड़े मिक्स करके कर लिया है अब इसके मैं ऐसे छोट छोटे से लोए बनाओंगी कि इससी तरह लोए लंब रखने थोड़े गॉलनी बनाने इस तरह बना के एक एक के सब में एक तरफ रख लोगी इस तरह से बनाने यह मैंने बना के लिडिकर लिए यह मेरे पास आठ लोए बना है अब मैं इसका बेटर तयार करूँगी इसमें मैं डाल दूगी दो कब दो टी सफून शकर का भूरा अगर आपके इच्छा हो तो डाल सकते हो अगर किसी को मीटा ज्यादा मीटा पसंद नहीं है तो नहीं भी डाले इसको बीची से मिक्स कर लोगी अब मैं डाल दोगे इसमें दूद्द की साहता से अच्छा ठेट लोगी दूद्द आप अपंदाजे से डाल सकते हो च्छिक बेटर को ज्यादा गाड़ा भी नहीं रखना है ज्यादा पेट लावी नहीं रखना है यह अच्छा लोगी डिया ही इस तरह को रखना है इसंसे में ड़ाल दूगी आदा पाउच इनो में पास आदा पाउच बचावा था इनों को डाल दिया और इसके साथ थोड़ा साथ दूट डूब दूजी दूसे का यह इनों अच्छा से साथ में मिक्स हो जाएगा इस तरह से अपना बेटर बनके रेडी हो चुका है अब जी से अपने पास आठ बनने तो गोले तू मैंने 8 डिस्वोजल लिया है इसमें मैं यह इस बेटर को डाल दोनी है पूरी डिस्पजल नहीं भणने है आदे आदे डिस्पजल भरके बेटर सारे गोल डिस्पजल में डाल देना है या आदे डिस्पजल भणने है इस तरीके से यह मैंने सारे डिस्पजल में डाल दिया है अब मैं इसमें वो गोले टाल दूँए के करके इस तरह से इन गोलों को इसमें डाल दूँए मैं हम इदर एक कड़ाय चड़ा दूँए कड़ाय में डाल तरह से इन गकड़ाय मैं एक पाट वरी नमक कि आपर दूगे यह मैंने पहले भी code कर रखा है इसलिए इसका इससे कलर होगा है इसको मैंने पहले भी केक बनाया था उसमें यूज किया था एक बार के नमकों पन तीन बार यूज कर सकते हैं अब इस पर रख दूँगी है मैं इदली खंबन की मेरे पास प्लेट है छेद वाली इसको मैं उल्टा रख दूँगी है अब वो सारे डिस्पोजल लेके करके इस पर जमा दूँगी इस तरह से सारे डिस्पोजल को मैंने इस पेसा चितर से जमा दिया है अब इसको फाली से डब दूँगी और 20 से पच्चिसमेंट तक एसे छोड़ दूँगी यह देख आप 20 से पच्चिसमेंट हो चुक्या आप देखिए यह बेटर अपनाची से फूल के गिलास को भी छोड़ दिया है इसनिक किनारों से देख सकते हो आप यह इसका मतलब अपना यह जो मीठा यह यह बनके रेडियो हो चुकी है अब मैं इनको एक तरफ रख लोगी एक एक करके सारों को बार निकाल लोगी कि इस तरह से सब को मैंने बार निकाल लिया है इस अब देखिए मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है इस सब को अब इनको थोड़ा ठंडा होने देने होने के लिए एक छोड़ दो गिना अब जिसी ठंडे हो चुके हैं तो देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं यह कुछ निकरना परता है यह देखिए कितनी आ मिष्ट भी अच्छा आने वाला है इस तरह से आप भी अपने घर में मिठाई बना के देखिए और कमेंट करके जरूर बताना कैसी लगी देखो बहुत ही असानी से निकल रहे हैं मैं थोड़ा सा अपन डिस्पोजल दबा रहा है उसमें चूट जाते हैं डिस्पोजल से य कर दो कि ये निकाल लिया है कि ठंडा होने का इंतिजार भी नहीं किया तो है इन गरम में यह एक्राइट कम होते हैं आप इनको ठंडा ने के बार निकालोगे तो और आम से सेट हो जाए है अ देखिए डेखिए अच्छे लग रहे हैं कितने अब इनको चापो के साहएता से में इस तरह से काट लोगी एक एक करके सब्सक्राइब को इस तरह से काटना आ है पहले में इनको ठंडा होने का इंदिजार नहीं किया था अभी ठंडा होने के बार देखिए बहुत ही आसानी से कट रहे हैं और डीजाइन में भी देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं देखिए इस तरह से अपन को सारे मिटर काट के रेडी कर लेनी है तर श्रीकर ने को अ पाट लेना इनको ते मैंने सब को काट इस तरह रेडी कर लिए सब्सक्राइब करें तो इस तरह दूद को इसका पानी निकाल नहीं है पानी को तो हम फेक देंगे और गाड़े जो दूद वे गाड़ा फटा हुआ उसकी हम बनाएंगे मिठाई तो इस तरह उसको बड़े च्छान के हाथों से दबा के इसका सारा पानी निकाल दिया है इसको वापस उसी दूद वाली बहुने में डाल देंगे और पानी को तो फ साइधा केके न तक सम्सक्राइब द daughter my possono कर दोuren पावडर कर दाल दालए इसको में दोड़ी टोड़ी सी मलाय रखी थी मेरे घर में का दूध्य जब गयर अर्म कर देना मलाय है उसको एक तरफ कर देते हैं कि तो यह度र मलाय भी इड़े लिक्स कर लें मिल्क पाउड़र सब्सक्राइब 500 पाउड़र कंएprot एसे हिलाते रहना है ताकि इस तरह से दह्मी आज पर इसको इपKO कणा नहीं ही तो नहीं भी लाएंगे तो कोई नहीं रेकिन जैसे ही करम हो जाए उसके बद शिलते रहना है हिलाना बिल्कुल भी बननी होना है इस तरह से बड़े मिक्स करते हुए हिलाएं ये बड़े शिलाते हुए पहली बार बनाई ये सी मिठाई लेकिन बहुत ही अच्छी लेगी अब इसमें एड़ कर देंगे एक कटोरी नारील का बुरादा बिल्गुल छोटी कटोरी है मेरे पास इससे में सारी सामगरी डाल रहे हूं आप ऐसा नहीं सोचना के बड़ी कटोरी से डाल दो आप क्योंकि नारील का बुरादा और मिल्क पाउडर तो फिर भी ज्यादा डल जाएगा तो चल जाएगा लेकिन शकर ज्यादा नहीं डलनी चाहिए तो इस तरह अच्छा से देखिए इसमें बुलुले उठने लग गए हैं अब इसमें एड़ कर देंगे एक कटोरी चीनी वही च हिलाते हुए चलाएंगे वही मीडियम आज यह आज को तेजनी करना है तो इस तरह मीडियम आज पर हिलाते हुए उसको चलाते रहना है तब तक यह अच्छा सा गाड़ा नहीं हो जाता तो इस तरह हिलाते हुए चलाते रहना है अगर आपको मेरी रेसी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एसी नई नई मज़ेदार वीडियो देखने के लिए तो देखिए ये पनी मिठाई गाड़ी होने लग गई है इस तरह से हिलाते ही रहना है जब तक ये और अच्छे से गाड़ी नहीं हो जाती है बिल्कुल फास्ट फास्ट हिलाना है क्योंकि जितना गाड़ा होता जाएगा उतना ही कडाई के लगने का ज़दा डर रहता है नीचे से जल जाएगा फिर जली जली इसमें हिलाएगी तो इसलिए इस तरह से हिलाना बदनी करना है और हिलाते ही रहना है तो यह देखिए हलकालका सा गाड़ा होने लग गया है है कि बिल्कुल गाड़ा हो चुका है तो इसको कि बड़ा चाम मस्य से इस तरह है दवा देंगे तक कि एक दो अगर गुटले रहे भी गए हूं तो अच्छा से मिल जाया है मिक्स हो जाया है इसमें तह यह बड़े, असे गाड़ा हो चुका है, अब इसकी Ges को फ्लैम को बंद कर देंगे और इसी तरह मिक्स करकर थोड़े देर एक तरफ रख देंगे ठंडा होने के लिए को यहím यह थामना हिलान पन कर दिया और इसको ठंडा होने के लिए एक तरफ रख दिया था तो यह देखिए बिल्कुल ठंडा होने के बाद बिल्कुल ही गाड़ा हो गया है अब इसको हातों से इस तरह से चमच का भी छोड़ा के हातों से बड़ा मसल लेना है तो यह देख सकते हो इस तरह हातों से बड़ा मसल लेना है और मसल कर बड़ा ऐसा यह बहुत ही टेस्टी बनेंगे इस तरह से थोड़ा सा लेके एक पेडा बना लेंगे तो इस तरह एक एक करके यह पेडा बनके तयार हो चुका है इसी तरह एक एक करके पूरे मिठाई के पेड़े बनाएंगे तो इस तरह से एक एक करके देखिए मैं बना रही हूं तो यह अपने पेड़े अच्छे से बनके तयार हो चुके हैं अब इसको मैं किसमिस से गार्णिश कर दूँगी आप चाओ तो बादाम, काजू, पिस्ता किसी से भी गार्णिश कर सकते हूं फिलाल मैं इनको इस तरह से किसमिस से गार्णिश कर रही हूं तो यह अपने फटे हुए दूद के पेड़े तयार हो चुके हैं देखिए देखने में कितने सुन्दर लग रहे हैं खाने में अब इतने टेश्टी है एक बार अगर आप बना के देखोगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा और बनाना देखना कैसे लगें कमंड करके जरूर बताना थेंक्स वाचिंग पोर माई वीडियो तो आए बनाना शुरू करते हैं उसके लिए मैंने आए एक कटोरे मुरमुरे लिय से इनको इसे जार मैं आच अचैसा बारीक पीस लिए पेमने इसे बारीक पैस लिया इनको एक्सान लिया ऐसे में एक तरफ करते हैं और बार के अपनकम में लेंगे इस तरह से बारिक वाला दूछ करेंगे तरह चड़ा दिये में एक कड़ाई कड़ाई में डाल देंगे गिलास दूद इसको थोड़ा गरम होने देंगे पिर इसमें डाल देंगे वो बारिक किया हुए मुर्मुरे इनको इस तरह सच्छे हिलाते हुए पकाना है जब तक कि यह गाड़ा नहीं हो जाए इस तरह हिलाते रहना है अब इसमें डाल देंगे तीन से चार्ट चमर्शकर अब इस तरह कर डाल देंगे अब इसमें डालेंगे फिर अब इसमें डाल देंगे दो चमर्च खोपरा बुरा अच्छे से मिक्स कर ले कि इसको पकाएंगे इस तरह से देंगे आज पर पकाना है हिलाते हुए गाड़ा उन्हें लगिया देखिए इस तरह से इसको अच्छे से हिलाते हुए पकाना है बिल्कुल भी हिलाना बंद नहीं करना है नहीं तो एक कड़ाई के छिपक जाएंगे जब तक गाड़ा नहीं हो जाता है इसको ऐसे हिलाते हुए पकाना है अब इसमें डाल देंगे एक चमजगी अच्छे हिलाना है अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी मज़ेदार वीडियो देखने के लिए इस तरह हिलाते हो इसको पकाते रहना है देखी दीरी दीरे गाड़ा हो रहा है अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा फूट कलर जिसको हम हमारी बाशा में मीठा पिला कलर रंग बोलते हैं यह डाल देंगे इससे थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा और इससे हिलाते होए पकाना है जब तक कि यह गाड़ा होता है दीरी दीरे यह बेटर अपना गाड़ा हो रहा है यह लाते होए पकाते रहना है तो आप देख सकते हो यह हमारा बेटर अच्छे से गाड़ा हो चुका है अब इसको थोड़ा से देर ठंडावने के लिए रख देंगें तो यह अपना बेटर टंडाव चुका है अच्छा गाड़ा भी हो गया है अब इसको हात से इस तरह मसल लेना है पड़ा मसल लेना है इस तरह अतली से दबाते हुए बड़ा मसल के जिसे अपना आठागून के रखते हैं इस तरह से कर लेना है तो यह देखिए मैं इस तरह मसल रहे हूं इसको अब इसके कर लोगी मैं दो टुकुड़े इस तरह रोल बना के अच्छे से इसके दो टुकुड़े बराबर कर लोगी और इसका अच्छे से इस तरह वापस रोल बना लेना है दोनों इस रोल को इस तरह बना के रेड़ी कर लेना है अब इसको चापको की तरह इस तरह काट लेंगे बराबर हिस्सों में सारे रोल को इस तरह से काट के तयार कर लेंगे तो यह मेंने एक रोल को काट लिया दूसरा भी इस तरह काट लेंगे तो यह अपना रोल कट के रेड़ी हो चुका है अब इसका एक एक टुकुड़े को इस तरह पेड़े का शेप देके शारे टुकड़े के पेड़े बना लेंगे इस तरह से दबाते हो अच्छे बढ़िया पेड़े बना लेने तो इस तरह मैंने सारे पेड़े बनाके रेड़ी कर लिया है और इनको बादाम के को काटके बादाम के टुकड़ों से गार्णिश करते हैं इसके लिए हमें चाहिए एक गिलाग दूद् अब इसमें एड़ करना है एक कट्टोरी मिल्क पाउडर इसको भी गेस पे नहीं चड़ाया है बिना गेस पे चड़ाई साइड में इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है तो इस तरह चलाते हुए मिक्स करना है इससे क्या इसमें लंज एक भी नहीं देना चाहिए इसलिए हम इसको पहले तो ठंडे दूद में अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इसी तरह अच्छे से मिक्स करते हुए तो इस तरह हाथों से चलाते हो एच्छे से मिक्स कर लेना है देख सकते हो इसमें कितने सारे लम्स नजरा रहे हैं इस सारे को खतम करना है इस तरह से तो यहां देख सकते हो इसमें वह एक भी लम्स नहीं रहा है यह बिल्कुल दूद की तरह बंद की तयार हो चुका है, आप चड़ाएंगे इसको केस पर, तो यह मैंने गेस ओन करकी केस पर इसको चड़ाती है, अब इसको इसी तरह चलाना है, धीमी आज पर, चलाते हुए, चलाना है, तो यह बिल्कुल बंद नहीं करना है, यह बिल्कुल बंद नहीं करना है, यह तो यह कड़ाय से नीचे चिपक जाएगा, तो इसी तरह चलाते रहना है, तो यह बिल्कुल बंद नहीं करना है, यह बिल्कुल बंद नहीं करना है, यह तो यह कड़ाय से नीचे चिपक जाएग अब इसमें डाल देंगे एक टेवल स्पुन घी गी को इसमें चैसे पिगलने देंगे प्रशी के साथ आदा शकर आदा कटोरी शकर क्योंकि मैंने यहां एक कटोरी मिल्क पाउडर लिया था तो उसकी इसाफ से आदा कटोरी शकर बहुत होती है अगर जादा डालोगे तो बहुत ही मीठा हो जाएगा खाया भी नहीं जाएगा तो इसी तरह चलाते रहेंगे यह गी भी तेंग सकते हो हमारा गी पिगल गया है इसलिए डालते हैं क्योंकि मिल्क पाउडर में मलाई नहीं होती है तो इससे क्या टेक्ष्ट अच्छा आ जाता है गी से वो दोद में तो मलाई रहती है इसलिए गी की जरूत नहीं पड़ती है तो दीखिए इस तरह से गाड़ा होने लग जया है इसी तिरह चलाते अगर आपको मेरी रेशिपी पंसाद में आए तो वीडियो को लाइक कर देना तो देखिए यह इस तरह से गाड़ा हो चुका है चलाते चलाते अब यहां इस स्ट्रेश पे गेस की फ्लेम को बंद कर देना है तो यह मैंने गेस की फ्लेम को बंद कर दिया है देख सकते हुआ यह हमारा आवा बनके तयार है इस तरह का एक कंटेनर लेना है मेरे पास कोई इसा बढ़तर नहीं था तो मैंने यह टिपिन का यूज कर लिया है और उस पे इस तरह से गी लगा देना है तो इस तरह से गी लगा देना है पूरे टिपिन में यह नारों पे सभी तरह से इस तरह से मैंने लगाया है अब इसमें तोड़े से पिस्ता डाल देए गार्निश के लिए और इसके उपर उस बेटर को अच्छे से सेट कर देना है दबाते हुए इस तरह से सेट कर देना है तो यह हमारी चेटपट से बहुत ही स्वादिश्ट बाजार से भी बहुत ही बड़े स्वादिश्ट मिठाई इस तरह से बनके तयार हो जाती है तो इस तरह हाथों से बड़े सेट करना है पलढ़े से नियो हो रहा है थोड़ा तो मैं हाथ कर भी यूच करूंगेज है तो इस तरह हातों की सहहदा से इसको अच्छे से सेट कर देना है आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना तो इस तरह चारों तरब से हाथों से इसको अच्छा से सेट कर देना है तो अच्छा से इस तरह सेट हो गया है अब इसको 10-15 मिट के लिए एक तरब रख देना है तो इस तरह से बहुत इच्छा से शेट हो चुका है अब इसको प्लेट में निकाल लेना है तो इस तरह से निकालना है जाएक शक्ते हो वह यह निकल गया मेरे पास बेटर पेपर नहीं था चलिए मैंने बेटर पेपर का यूज नहीं किया है आपके पास बेटर पेपर हो तो कंटेनर में वो लगा देना आपकी मिठाई बहुती आसानी से छूड चाहिए और इसको इस तरह से मैं चापू से कट कर रही हूँ तो देख सकते हो आप बहुती बढ़ा दानेदार मिठाई बनके तैयार हो चुकी है मार्क से भी बहुती बढ़ा और स्वादिश्ट बनी है तो इसको आप अपने मन पसंद आकाल में कट कर सकते हो फिलान मैंने इसको इस तरह से कट किया है यह देख सकते हो आप तो चलिए मैं आपको यहाँ एक पीस भी तोड़के दिखाती हूं, तो यह बहुत ही बढ़े आमारी मिठाई बनके तैयार हुई है, अगर आपको मेरी रेसिपी जरासी भी पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक चरूर कर देना, आगे भी मेरी रेसिपी अगर देखना चाते हो, तो चैनल को सस्क्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, थेंक्स, वाचिंग फॉर माई वीडियो, फिर मिलते हैं, एक नई रेसिपी में, नई वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई, इन हैपे देवाली, इन एडवान्स, प्रेस् कि देवाली, आध रेस गत्ति देपाली, लिए यजियो, आभआ झार देना, एक नया भी चेचिंग झाल